Hello dear students, welcome है आप सबका इस YouTube channel FAISAL SIRS ACADEMY में। तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ एक Guess paper शेयर करेंगे BG 5thsemester political science western political thought. उस पर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएंगे तो उन पर मैंने वीडियोस भी अपलोड किए। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो चैनल को विजिट कीजिए FAISAL SIRS ACADEMY YouTube channel, वहाँ से आप प्लेलिस्ट ओपन कीजिए BG 5thsemester political science, तो वहाँ से आप वो वीडियोज़ भी देख लीजिए, वो आपके काफ़ी हेल्पफुल बनेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे BG 5thsemester political science western political thought guess paper जो कि आपके स्क्रीन पर है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने डिमांड की सर आप हमें Guess paper प्रोवाइड कीजिए, तो Guess paper मैंने प्रिपेयर किया है, आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, सबसे पहले शॉर्ट आंसर्स, मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चंस को आंसर भी कैसे लिखने हैं। शॉर्ट आंसर्स में जितने भी यहाँ पर आठ क्वेश्चन है, आठों में से आठ आपको जो है करने हैं। इनमें जो है आर, आर ऑप्शन जो होता है वो आपको नहीं है, चॉइस आपको शॉर्ट आंसर्स में नहीं मिलता है। तो इसको आपको लिखना है, अ, ट्वेंटी वर्ड्स में, यानी दो तीन लाइन्स में आपको आंसर लिखना है। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, व्हाट इज सिटी स्टेट, वो इसमें लंबा चौड़ा पेज लिखते हैं। एक तो उनका टाइम वेस्ट होता है एग्जाम में, टाइम बहुत कम होता है, दो घंटे ढाई घंटे, उसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस लिखने होते हैं। तो वहाँ पर आप टाइम वेस्ट ना कीजिए, सिर्फ तीन लाइन चार लाइन्स में आंसर लिखना है शॉर्ट आंसर्स के। जितने भी क्वेश्चन है सिर्फ चार चार लाइन्स में आंसर्स लिखने हैं ट्वेंटी वर्ड्स के। और इसके आपको जो है थर्टी टू मार्क्स होते हैं आठ क्वेश्चन के, हर क्वेश्चन पर चार मार्क्स। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है what is city states, what is state of nature, question number two, and question number third is what is aristocracy by Aristotle. ऐसा भी पूछा जा सकता है व्हाट इज ऑलिगार्ची। इन पर जो है वीडियोस भी मैं अपलोड करूंगा जो मैंने अभी तक अपलोड नहीं किया है। Define self and other regarding actions, इस पर भी वीडियो अपलोड हुआ है। व्हाट वाज लेविथान, ये भी मैंने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस किया है। इसी तरह से डिफाइन नेचुरल राइट्स, ये अभी मैंने अपलोड नहीं किया है, इसको भी अपलोड करूंगा। डिफाइन लेजर बाय एरिस्टोटल, ये भी मैंने अपलोड किया है। अगर अभी तक ये वीडियोस आपने नहीं देखे हैं उनको भी देख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में हेल्पफुल बन सकते हैं ये आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, what is the picture of the state of nature by Locke, Rousseau and Hobbes. इन तीनों में से किसी भी स्कॉलर की जो है आपको पूछा जा सकता है। इन्हों, इन तीनों में से जो है इन्होंने डिफरेंट, अ, नज़रिया दिया है स्टेट ऑफ नेचर ने। लॉक्स ने अलग दिया है, रूसियो ने अलग, हॉब्स ने अलग। वो तीनों का मैंने जो है अपलोड करके रखा है, आप वहाँ से देख सकते हो। उसके बाद आपका यहाँ पर है मीडियम आंसर्स। मीडियम आंसर्स क्या होते हैं, इस पर आपको जो है डेढ़ सौ वर्ड्स हर एक क्वेश्चन पर लिखने हैं। यहाँ पर आपको जो है आर पार्ट जो भी, जो होता है वो गिवन होता है। यहाँ पर आपको जो है सिर्फ चार क्वेश्चंस करने हैं, आठ क्वेश्चंस गिवन होंगे, उसमें आपको चार क्वेश्चंस करने हैं, चार क्वेश्चंस आपको स्किप करने हैं। जो चार आपको आते हैं वो चार आपको करने हैं। तो इनके होते हैं थर्टी टू मार्क्स। यहाँ पर लिखा मैंने एरिस्टोटल्स व्यू ऑन सिटीजनशिप, ये भी मैंने अपलोड किया है। Discuss the basis which makes which make a fit which make a person fit for citizenship according to Aristotle. Next question, what are the major themes of ancient western political thought.
वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट की मेजर थीम्स क्या है। Discuss the modern questions of western political thought, ये सारे क्वेश्चंस मैंने अपलोड किए हैं। उसके बाद discuss Hobbes view on sovereignty, discuss Karl Marx theory of surplus value. Question number six, discuss Rousseau's concept of general will. इसी तरह से theory of state by Bakunin ने क्या कहा था स्टेट के बारे में, वो आपको लिखना है। John Locke's theory of natural rights. तो ये यहाँ पर आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे। उसके बाद जो है लॉन्ग आंसर, जो लास्ट सेक्शन होता है आपको, आपके paper में तीन सेक्शंस होते हैं। लॉन्ग आंसर में आपको क्या करना है, थ्री हंड्रेड वर्ड्स पर क्वेश्चन लिखने हैं। यहाँ पर आपको चार क्वेश्चंस गिवन होंगे, आपको दो करने हैं। हर एक क्वेश्चन पर आपको तेरह मार्क्स मिलेंगे, दो क्वेश्चंस करने हैं। यहाँ पर लिखा है मैंने पहला question, discuss J S Mill's view on liberty in detail. Detail में आपको बताना है जॉन स्टुअर्ट मिल ने लिबर्टी के बारे में क्या कहा है। उसके बाद describe Karl Marx view on state, state के बारे में कार्ल मार्क्स की क्या राय है वो आपको डिटेल्ड बताना है। यहाँ पर critically discuss Aristotle's view on citizenship, ये भी आपको बताना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको चार मार्क्स वाले, वाले में भी पूछा जा सकता है, आठ में भी और तेरह मार्क्स वाले में भी। And the last is what are the major themes of ancient western political thought, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है आपका Guess paper. आई होप कि ये Guess paper आपका हेल्पफुल बन जाएगा एग्जाम में। Thank you and thank you very much.